दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी weight loss drink की रेसिपी। यह स्पेशली पेट की चर्बी यानी बेली फैट कम करने के लिए बहुत ही बेहतरीन और सेफ़ है। यह जो ड्रिंक है चार से पाँच दिन में ही आपका चार से पाँच किलो वेट कम कर देगी। आपको इसका रिजल्ट एक हफ्ते में दिखाई देने लग जाएगा। पेट की चर्बी तो कम करेगी ही, साथ में आपके शरीर में जो एक्सेस फैट है उसको भी रिमूव कर देगा। कुल मिलाकर यह बहुत ही अच्छी और असरदार ड्रिंक है। नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही असरदार weight loss drink बनाने की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। हम आज की जो असरदार weight loss drink बनाने वाले हैं, इसकी सबसे मेन इंग्रेडिएंट है sabja सीड्स। यह एक खास तरह के बीज होते हैं जो कि इस तरह से दिखते हैं। sabja सीड्स कैसे बनते हैं अगर आप ये जानना चाहते हैं तो मैं आपके लिए बता दूं, ये जो मीठी तुलसी होती है इसमें ये जो फूल आते हैं, ये जो मंजरी लगती है, इसमें से जो बीज निकलते हैं वही sabja सीड्स होते हैं। जब ये तुलसी के फूल सूख जाते हैं तो कुछ इस तरह से दिखते हैं। इस, इसे अगर हम हाथ पर मसले तो इसमें से छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं, वही होते हैं sabja के बीज।
इसकी तासीर ठंडी होने की वजह से ये हमारे बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। इसी के साथ हाथ पैर में होने वाली जलन को भी ये दूर रखता है। हमारे ब्रेन के लिए तो ये टॉनिक होता है, हमारे दिमाग को भी ये काफ़ी ठंडा रखता है।
sabja सीड को हम sabja सीड्स के नाम से ही जानते हैं। इसे तुकमलंगा या तुकमारिया या फिर इसे हम बेसिल सीड्स के नाम से भी जानते हैं। आप इसे किस नाम से जानते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। चलिए इस weight loss drink को बनाना शुरू करते हैं। हमने एक कांच का गिलास ले लिया है, इसमें एक गिलास भर के गुनगुना पानी डालेंगे। इसमें अभी हम एक छोटा चम्मच sabja के बीज डालेंगे, इसे अच्छे से मिला देंगे। ये sabja के बीज आपको किसी भी किराना स्टोर में आसानी से मिल जाते हैं या फिर आप इसे ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। इसे हमने अच्छे से मिला दिया है। इसे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए इस तरह से भीगने देंगे। जब ये बीज अच्छे से फूल जाएंगे तो ये जेली की तरह दिखने लगते हैं। दोस्तों, sabja के सीड्स हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। वज़न घटाने के साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट होने की वजह से ये हमारे स्किन के लिए भी बहुत उपयोगी होते हैं। ये हमारी स्किन और मसल्स को बिल्कुल भी लूज़ नहीं होने देते हैं। अगर हमारी स्किन लूज़ पड़ गई है तो इसके सेवन से हमारी स्किन बहुत टाइट हो जाएगी। इसी के साथ इसमें होता है बहुत सारा फाइबर, जिसकी वजह से हमें काफ़ी टाइम तक भूख नहीं लगती और हमारा पेट भरा रहता है और हमें ओवर ईटिंग से भी ये बचाता है। इसी के साथ इसमें calcium, protein, phosphorus, potassium, magnesium, vitamin B, vitamin B two, vitamin B one, omega three fatty acid
बहुत मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें बहुत मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जो कि कब्ज़ की शिकायत यानी कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है। अगर आप कब्ज़ की शिकायत को हल्के में लेते हैं तो इसे आप बिल्कुल भी हल्के में ना लें, क्योंकि कब्ज़ की शिकायत आगे बढ़कर बवासीर का रूप ले लेती है, जो कि काफ़ी दर्दनाक और परेशानी वाला होता है। हमारे बॉडी में जो हार्मफुल कोलेस्ट्रॉल है उसे भी दूर करता है। दोस्तों, सब्जा सीड्स हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही गुणकारी होते हैं। दोस्तों, आप यकीन नहीं मानेंगे, अगर आप इसका रेगुलर सेवन करते हैं तो आपको एक हफ्ते में ही इसका रिजल्ट दिखाई देने लगेगा। अब हम इस ड्रिंक में एक बहुत ही ख़ास चीज़ मिलाने वाले हैं। जी हाँ, आपने सही पहचाना, हम इसमें नींबू का रस डालने वाले हैं। वज़न घटाने के लिए नींबू का रस बहुत ही उपयोगी माना गया है। नींबू के रस में ऐसे कई तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारे शरीर के टॉक्सिक पदार्थों को दूर रखते हैं, शरीर में मौजूद एक्स्ट्रा फैट को बर्न करते हैं, जिसकी वजह से वज़न आसानी से कम होता है। इसी के साथ नींबू पाचन तंत्र को बेहतर करता है।
नींबू को नेचुरल क्लींजर माना गया है क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए क्लींजर का काम करता है। मतलब कि हमारे शरीर में जो भी
टॉक्सिक है या फिर जो विषारी पदार्थ जिसे कहते हैं वो होते हैं, इन्हें बाहर निकालने का काम नींबू का रस करता है। इसमें अभी हम आधे नींबू का रस डालेंगे। दोस्तों, नींबू को विटामिन सी का मुख्य स्रोत माना गया है। पेट में जमा फैट को कम करता है। नींबू में fibre, potassium, vitamin C, vitamin B six, pectin और सिट्रिक एसिड होता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट हृदय को भी स्वस्थ रखते हैं और अन्य तरह के कैंसर से भी बचाव करते हैं। वज़न घटाने के लिए नींबू का रस बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें मौजूद जो पेक्टिन होता है वो भूख को नियंत्रित करने में मदद करता है और जंक फूड के क्रेविंग को कम करता है। इसी के साथ इसमें मौजूद फ्लेवोनाइड मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, जो वज़न घटाने में मदद करता है। नींबू में पोटेशियम होता है, जो पानी के वज़न को कम कर ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है और शरीर में पानी की कमी को नहीं होने देता है, मतलब कि शरीर को हमेशा हाइड्रेट रखता है। दोस्तों, इसमें अभी हम एक तीसरी चीज़ मिलाने वाले हैं, ये है शहद। शहद भी वज़न घटाने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। ये प्राकृतिक मिठास से युक्त होता है, ये बहुत ही सेफ़ होता है, इससे हमारा वज़न भी बहुत जल्दी घटता है। शहद को अगर गर्म या गुनगुने पानी के साथ लिया जाए तो इससे हमारा वज़न बहुत जल्दी घटने लगता है। सदियों से शहद आहार और औषधि का एक हिस्सा रहा है।
शहद में मोनोसेकेराइड, फ्रुक्टोज और ग्लूकोज अच्छी मात्रा में होती है। इसमें लगभग 70 से 80 ग्राम चीनी होती है, जो कि हमें प्राकृतिक मिठास देती है।
इसमें हम एक चम्मच शहद डालेंगे।
शहद में एंटीसेप्टिक और जीवाणुरोधी गुण भी होते हैं, जो कि हमारे पाचन तंत्र को सुधारते हैं, हमारे प्रतिरक्षा तंत्र को सुधारते हैं। मधुमेह के लिए भी ये फायदेमंद है।
त्वचा के लिए तो शहद विशेष लाभकारी होता है। ये हमारे शरीर पर झुर्रियाँ भी नहीं पड़ने देता है और हमारे स्किन को बहुत सॉफ्ट और फेयर रखता है। अगर आपके बाल बहुत रूखे और बेजान हो गए हो तो इसमें भी शहद आपके लिए बहुत लाभकारी सिद्ध होगा।
लीजिए दोस्तों, हमारा weight loss drink बनकर तैयार है। इसकी तासीर ठंडी होने की वजह से ये हमारे शरीर को अंदर से ठंडक देता है, हमारे शरीर का पीएच लेवल भी कंट्रोल रखता है।
अब हम बात करते हैं इस ड्रिंक को कौन पी सकता है, कौन नहीं पी सकता है, कब पीना है, कितना पीना है, इसके बारे में सारी जानकारी मैं आपसे विस्तार पूर्वक शेयर करने जा रही हूँ। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए।
इसे पीने का सही समय है सुबह खाली पेट। सुबह खाली पेट हमें इसे गुनगुना पीना है। अगर ये सब्जा के सीड्स फूलने तक ये पानी थोड़ा ठंडा हो जाता है तो आप इसे गुनगुना करके ही पीजिए। आप इसे दिन में दो बार पी सकते हैं।
सुबह खाली पेट नाश्ते से पहले इसे पीना है। इसे पीने के बाद आधे घंटे तक हमें कुछ भी नहीं खाना है।
रात को आप इसे खाना खाने के बाद सोने से आधा घंटा पहले लीजिए। सुबह और शाम इसे आपको गुनगुना ही पीना है। इस ड्रिंक को सुबह खाली पेट पीने से हमारा पेट भरा सा रहता है, जिसकी वजह से हम बाहर का उल्टा सीधा खाने से बचे रहते हैं और हमारा वज़न कंट्रोल में रहता है।
रात में जब हम इसे सोने से पहले पीते हैं तो इससे हमारा बॉडी फैट बर्न होता है। अब हम जानेंगे इस ड्रिंक को कौन पी सकता है और कौन नहीं पी सकता है। आप इसे ध्यान देकर सुनिए। प्रेग्नेंट लेडीज़ यानी कि गर्भवती महिलाएं और स्तनपान कराने वाली माताएं मतलब फीडिंग मदर्स इस ड्रिंक को बिल्कुल भी नहीं पिए। इनके अलावा घर में बड़े बूढ़े सभी इस ड्रिंक को पी सकते हैं।
आप इस ड्रिंक को रेगुलर पीजिए, ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही सेफ ड्रिंक है। या फिर आपने जो अपने दिमाग में टारगेट सेट किया है आपका वज़न घटाने के लिए, आपका टारगेट पूरा होने तक पीजिए। ये ड्रिंक बहुत ही अच्छी ड्रिंक है। दोस्तों, आप यकीन नहीं मानेंगे, जिसने भी इस ड्रिंक को पिया है उन्होंने सात दिनों में सात केजी तक वेट कम किया है। आप भी इस weight loss drink को ज़रूर आजमाइए और अपना वेट कम कीजिए। दोस्तों, अगर आप अपना वज़न सही में कम करना चाहते हैं तो आपको कुछ बातों का और ध्यान रखना होगा, जैसे कि आपको अपने खाने में पत्तीदार सब्जियों का यूज़ करना है। इसी के साथ आपको दिन भर बहुत सारा पानी पीते रहना है। अगर पॉसिबल हो सके तो आप थोड़ा सा वॉकिंग भी स्टार्ट कर दीजिए, इससे भी आपकी कैलोरी बहुत जल्दी बर्न हो जाएगी और आपका शरीर सुडौल और सुंदर दिखने लगेगा।
अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इस यूज़फुल रेमेडी को ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह से और भी यूज़फुल वीडियोज़ और स्वादिष्ट रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल का बटन दिया है इसे भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल पाए।
दोस्तों, आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।